HALLO FRANDS, कैसे हैं आप सब। मैं एक बार फिर से हाजिर हूं आपके यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है bindas boy tech with fun. आज के topik में मैं आपको बात करने वाला हूं कि कैसे आपका मोबाइल स्विच ऑन रहते हुए भी अगर आपके पास कोई बंदा कॉल करता है तो आपका मोबाइल Swich Of बताएगा। आप चाहे तो अपने मोबाइल का नेट यूज कर सकते हैं, आप किसी से बात कर सकते हैं, आप चाहे तो किसी को कॉल भी कर सकते हैं, पर अगर आपके पास कोई बंदा कॉल भी करता है तो उसे Swich Of बताएगा। तो फ्रेंड्स, इस topik पे video मैंने पहले ही अपने चैनल पे अपलोड करके रखा है, आप देख सकते हैं वहाँ पे। तो मैंने सारे फ्रेंड्स ने कमेंट किया है उस video पे कि फ्रेंड्स कुछ ऐसा तरीका बताओ भाई, मुझे कुछ ऐसा तरीका बताओ जिससे अगर कोई मेरे मोबाइल में कॉल करता है तो मुझे पता चले कि कौन वो बंदा वो मुझे कॉल कर रहा है। तो मैंने जो video बनाया था उस पर ये काम नहीं कर रहा था कि कौन से बंदे ने उसे कॉल किया, उसे पता नहीं चल रहा था। तो मैं आज उसका सॉल्यूशन is video में लेकर के आया हूँ। तो ये video को आपको देखना है और सीखना है कि कैसे ये ट्रिक काम करती है। फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा ये रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दे और एक छोटा सा कमेंट ज़रूर करें। फ्रेंड्स, आपके छोटे से कमेंट से मुझे बहुत ही मोटिवेट मिलती है अगले वीडियो जल्द से जल्द आपके लिए लाने के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं अपने topik की ओर, बढ़ते हैं अपने topik की ओर और सीखते हैं कि कैसे आपके फ़ोन में अगर कोई भी बंदा कॉल करता है तो मोबाइल Swich Of बताएं और कौन से बंदे ने कॉल किया है वो भी पता चल जाए। तो इसके लिए मैं उसी ट्रिक का इस्तेमाल करूंगा, पर वो ट्रिक कुछ डिफरेंट होगा। तो मैं चलता हूं अपने सेटिंग्स में। सेटिंग्स पे जाने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। फ्रेंड्स, मैं अभी यहाँ पे वीवो वाई ट्वेल्व इस्तेमाल कर रहा हूँ। आपका कोई सा भी फ़ोन हो वो सारा फ़ोन में ये ट्रिक काम करेगा। तो फ्रेंड्स, आपको यहाँ से चले जाने हैं कॉल फॉरवर्डिंग में। जी हाँ फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे से चले जाने हैं कॉल फॉरवर्डिंग में। तो मैं यहाँ से सर्च कर लेता हूँ कॉल। कॉल सर्च करने के बाद आप देख सकते हैं कि इतने सारे कॉल से रिलेटेड सेटिंग्स मेरे सामने आ गए हैं। एक कुछ इस तरह का इंटरफेस सामने आ गया है। तो आपको यहाँ से कॉल फॉरवर्डिंग का ऑप्शन सेलेक्ट कर लेनी है। मैं यहाँ पे देख सकते हैं आप कॉल फॉरवर्डिंग, मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे बता दे रहा हूँ कि वीवो वाई ट्वेल्व यूज कर रहा हूँ। अगर आप भी वीवो वाई ट्वेल्व यूज कर रहे हैं तो आपको कुछ इसी तरह का सेटिंग्स करनी है। अगर आप अदर फ़ोन में हैं तो आपको मैं जिस जिस सेटिंग्स को कर रहा हूँ आप उसमें करेंगे, ये ट्रिक ज़रूर काम करेगा। फ्रेंड्स, अगर किसी तरह का दिक्कत आती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, मैं उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपके लिए ज़रूर लेकर के आऊँगा। इसके बाद आपको कॉल फॉरवर्डिंग पे क्लिक कर देनी है। कॉल फॉरवर्डिंग पे क्लिक करने के बाद कुछ देर का प्रोसेस लेगा फ्रेंड्स, तब तक हमें इंतज़ार करनी है। फ्रेंड्स, वीडियो को ज़रा सा भी स्किप नहीं करनी है, नहीं तो आगे चल कर के आपको कई सारे प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ सकता है। तो मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को स्किप ना करें।
इसे थोड़ी देर होने देता हूँ, ये कुछ रीड कर रहा है, सेटिंग्स को रीड कर रहा हूँ, तो इसे रीड करने देता हूँ। फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इस लाइक कर दे, एक छोटा सा कमेंट करना बिल्कुल ना भूले फ्रेंड्स। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फ्रेंड्स, ताकि आपके फ्रेंड्स, आपके फैमिली मेम्बर इससे जिससे भी ज़रूरत हो इस वीडियो का, आप उसे बेझिझक शेयर कर सकते हैं। इसे इसमें किसी तरह का कॉस्ट पे करना की कोई ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। तो मेरा ये रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाएं।
इसके बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा फ्रेंड्स। उसके बाद आपको यहाँ पे when busy, आप देख सकते हैं, मैं इसके सारे ऑप्शन के बारे में मैं आपको समझा देता हूँ। ऑलवेज फॉरवर्डिंग का मतलब होता है कि आपके पास जो भी नंबर का कॉल आएगा वो सारे कॉल्स को फॉरवर्ड कर देगा। When busy का मतलब कि जब आप कॉल को रिसीव नहीं कर पाएंगे तब आपके फ़ोन को फॉरवर्ड करेगा। और when unanswer, जब आपके मोबाइल में कोई बंदा कॉल करता है और आप उसका जवाब नहीं देते, उस फ़ोन को रिसीव नहीं कर पाते हैं, तो
उस कॉल को फॉरवर्ड करेगा। और जब when unreachable, जब आपके मोबाइल में नेटवर्क नहीं होगा या सिग्नल वीक होगा तब आपके पास कोई बंदा कॉल करता है तो आपके कॉल को फॉरवर्ड कर देगा। तो फ्रेंड्स हम लोगों को वो ट्रिक का इस्तेमाल करनी है जिससे मेरे पास koi Call करे उसे Swich Of बताए और मुझे पता भी चले कि कौन ने, कौन बंदे ने मुझे कॉल किया है। तो फ्रेंड्स उसके लिए आपको यहाँ पे when busy का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको इसी पे क्लिक करनी है। When busy पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा फ्रेंड्स। यहाँ पे आपको ध्यान से सुनना है और ध्यान से देखना है फ्रेंड्स कि आपको यहाँ पे उसी नंबर को डालनी है, उसी नंबर पे कॉल को फॉरवर्डिंग करनी है जो नंबर आपका स्विच ऑफ हो। जी हाँ फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे उसी कॉल को फॉरवर्ड करना, उसी नंबर को देना है यहाँ पे जो, जो नंबर आपके पास एक स्विच ऑफ हो। फ्रेंड्स हर किसी के घर में कोई ना कोई एक नम, एक नंबर ऐसा होता है जो स्विच ऑफ होता है, आप चाहे तो उसका, उसका नंबर इसमें दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं एक नंबर यहाँ पे दे देता हूँ आपको सिर्फ दिखाने के लिए। तो मेरे पास एक नंबर है जो मैं यहाँ दे देता हूँ। मैंने एक नंबर दे दिया यहाँ पे। उसके बाद आपको यहाँ पे इनेबल कर देनी है। इनेबल करने के बाद अभी वो सारे सेटिंग्स कंप्लीट नहीं हुआ है फ्रेंड्स। आप यहीं से वीडियो को पॉज करके मत चले जाना, नहीं तो आप
जो सोच रहे हैं वो कभी पूरा नहीं होगा। यहाँ से मेन ट्रिक्स आपको फॉलो करनी है जो जिसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसे मैं ऑन कर लेता हूँ। ऑन करने के बाद जब ये कॉल फॉरवर्ड हो जाएगा, जब आपके मोबाइल में कोई बंदा कॉल करता है और जब आप बिजी होंगे तब आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद मैं जो ट्रिक का इस्तेमाल करने वाला हूँ उसे आप बड़े ही ध्यान से देखें। मैं इसे इनेबल कर देता हूँ। इनेबल करने के बाद आप होम स्क्रीन पे आ जाना है। होम स्क्रीन पे आने के बाद आप जिस किसी का भी नंबर को फॉरवर्ड करना चाहते हैं, जैसा कि मैंने आपको समझाया कि जब आप बिज़ी रहेंगे तभी आपका कॉल्स को फॉरवर्ड किया जाएगा एक स्विच ऑफ नंबर पे। तो इसके लिए आपको यहाँ पे एक सेटिंग्स करनी है, वो सेटिंग्स मैं बता देता हूँ। जैसे कि मैं यहाँ पे बता देता हूँ कि कोई नंबर को मैं यहाँ पे उसे फॉरवर्ड करना चाहता हूँ। जैसे कि एक नंबर, जैसे कि मैंने ये ऊपर में जो नंबर आप देख रहे होंगे राज जो लिखा हुआ है, उसे मैं फॉरवर्ड करना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि मान लीजिए कि ये मेरा बॉयफ्रेंड का कॉल है या गर्लफ्रेंड का नंबर है, तो मैं इसे का कॉल रिसीव नहीं करना चाहता। मैं चाहता हूँ कि ये जब भी मुझे कॉल करे तो इसका कॉल जब भी मेरे मोबाइल में आए तो इसे स्विच ऑफ शो करे, लेकिन मैं मोबाइल को चला रहा हूँगा, मेरे मोबाइल ऑन होगा, मैं इंटरनेट यूज कर रहा हूँगा, लेकिन और सबका कॉल आए मेरे पास, इसका कॉल नहीं आए, तो इसके लिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ। इस क्लिक करने के बाद मैं इसे सीधा ब्लैक लिस्ट में डाल दूँगा। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि यहाँ से मैं मोर करके मैं इसे ऐड टू ब्लैक लिस्ट में डाल दूंगा। ब्लैक लिस्ट में डालने के बाद आप सीधा सही समझ गए होंगे कि जब भी मुझे ये कॉल करेगा तो ऑटोमेटिकली कॉल कट हो जाएगा, तो मैं बिजी हो जाऊंगा। बिजी होने के बाद मेरा मोबाइल उसे एक स्विच ऑफ नंबर पे फॉरवर्ड कर देगा, तो इसे कुछ कुछ पता नहीं चलेगा फ्रेंड्स कि कॉल फॉरवर्ड हुआ है। डायरेक्टली उसे एक स्विच ऑफ नंबर पे जब फॉरवर्ड करेगा तो इसे डायरेक्टली बताया जाएगा कि आप जिस व्यक्ति से कॉल करना चाहते हैं, जिस व्यक्ति से बात करना चाहते हैं, उसका फ़ोन बंद है। बल्कि आप यहाँ पे फ़ोन चालू है, आप उस इस इंटरनेट इस्तेमाल कर रहे हैं, आपके पास हर किसी का कॉल आ रहा है, पर आप जिससे का भी नंबर ब्लैक लिस्ट में डालते हैं सिर्फ उसी का नंबर स्विच ऑफ शो करेगा। फ्रेंड्स उसे ज़रा सा भी पता नहीं चलेगा और आपका काम हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। इस इस ट्रिक को समझने में अगर आपको ज़रा सा भी किसी चीज़ की दिक्कत हो हुई होगी तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताएं, या फिर किसी तरह का प्रॉब्लम आता है तो मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताएं, मैं उसका भी सॉल्यूशन लेकर के आपके लिए जल्द से जल्द।
Like a Hellcat.